नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं ऋचा शर्मा। तेजस्वी यादव के बाद अब Kanhaiya Kumar लगातार केंद्र सरकार पर निशाना साध रहे हैं और इसके साथ बड़ा सवाल भी सरकार से पूछते नजर आ रहे हैं। किसानों के मुद्दे की बात करें तो जहां एक तरफ bihar में विपक्ष की तरफ से लगातार इस मसले को जोर शोर से उठाया जा रहा है, तो दूसरी तरफ Kanhaiya Kumar भी आवाज बुलंद करते नजर आ रहे हैं और किसानों के हक में, उनके समर्थन में सड़क पर उतर भी चुके हैं। Kanhaiya Kumar ने ट्वीट करके केंद्र सरकार पर हमला बोला है। क्या कुछ लिखा है आपको बताते हैं। देखिए, Kanhaiya Kumar ने ट्वीट करके लिखा है, जब नेताओं को वतन से ज्यादा अपने वेतन की, नेशन से ज्यादा कमीशन की, अन्नदाता से ज्यादा चंदादाता की चिंता होने लगे, तब देश के भविष्य की रक्षा नए संसद भवन से नहीं बल्कि जन आंदोलन से होगी। तो Kanhaiya Kumar के इस ट्वीट पर गौर करें तो देखिए, सबसे पहले उन्होंने वतन से ज्यादा वेतन की बात कही है, यानी कि उन्होंने बताने की कोशिश की है कि जो नेताजी हैं वो वेतन पर ज्यादा फोकस करते हैं, उन्हें राष्ट्र से प्रेम नहीं है, बल्कि ये सोचते हैं कि कहां से धन उगाही किया जा सके। इसके साथ वो आगे लिखते हैं, नेशन से ज्यादा कमीशन की। दोनों बातें समान है कि अपने राष्ट्र से उनको प्रेम नहीं है, बल्कि इससे प्रेम है कि कैसे पैसे निकाला जा सके। तीसरी पंक्ति वो लिखते हैं कि अन्नदाता से ज्यादा चंदादाता की चिंता होने लगी। तो यहाँ पर बीजेपी पर कैसे निशाना साधते हैं, अन्नदाता यानी कि किसान जिस तरीके से हक की लड़ाई लड़ रहे हैं बीजेपी के खिलाफ, केंद्र की सरकार के खिलाफ, तो वो तो Kanhaiya Kumar ने बताने की कोशिश की कि उनके हक में हम अपने आवाज बुलंद करेंगे और उनके साथ यानी कि जो देश भर के किसान हैं जो अपने लिए हक की लड़ाई लड़ रहे हैं उनके हम साथ हैं। लेकिन इसके साथ बीजेपी पर तंज कसते हुए वो कहते हैं कि चंदादाता की चिंता होने लगे। चंदादाता क्यों? तो जिस तरीके से राम मंदिर के निर्माण को लेकर बीजेपी के नेताओं को ये निर्देश दिया गया आलाकमान की तरफ से कि आप हर लोकेशन में जाइए, वहां से चंदा मांगिए और उसी चंदा को इकट्ठा करने के बाद राम मंदिर का निर्माण होगा। यानी कि Kanhaiya Kumar ने बीजेपी पर तंज कसा है, नरेंद्र मोदी पर तंज कसा है और ये कहा है कि यहाँ पर अन्नदाता की चिंता नहीं है बल्कि चंदादाता की चिंता है कि चंदा कैसे लिया जा सके, राम मंदिर का निर्माण हो, उसके लिए घर घर चंदा मांगा जा रहा है और देश भर के किसान सड़क पर हैं, उससे सरकार को कोई फर्क नहीं पड़ रहा। और इसके साथ आगे Kanhaiya Kumar लिखते हैं, तब देश के भविष्य की रक्षा नए संसद भवन से नहीं। तो यहाँ पर फिर से बीजेपी पर उन्होंने तंज कसा है, क्योंकि पार्लियामेंट का नया भवन बहुत ही जल्द बनने वाला है, उसको लेकर भूमि पूजन भी हो गया है और निर्माण कार्य भी शुरू हो गया। तो उस पर Kanhaiya Kumar ने तंज कसा है कि यहाँ पर देश की भविष्य की रक्षा नहीं बल्कि नए संसद भवन की बातें चल रही है और ऐसी सरकार है कि किसानों की सुनती नहीं। तो अब किसानों के मुद्दे को लेकर Kanhaiya Kumar ने केंद्र सरकार पर जोरदार हमला बोला है और ट्विटर के जरिए निशाना साधा है। कई बातों का जिक्र, सबसे पहले कि नेशन की इनको चिंता नहीं है, इनको कमीशन की चिंता है। दूसरी बात कि यहाँ पर राष्ट्रहित में कोई भी काम नहीं हो रहा है, अन्नदाता की चिंता नहीं है बल्कि चंदादाता की चिंता है। और तीसरी बात उन्होंने कही कि नए संसद भवन की चिंता है, देश और किसानों की चिंता नहीं है। तो लगातार इस तीनों बातों का जिक्र करके Kanhaiya Kumar ने केंद्र सरकार पर हमला बोला है। केंद्र सरकार की नीतियों के खिलाफ उन्होंने बड़ा सवाल किया है। अब देखना होगा कि इसके जवाब में बीजेपी या फिर जेडीयू की तरफ से क्या कुछ सामने आता है। फिलहाल के लिए इतना ही। बने रहे हमारे साथ और देखते रहे News4Nation. नमस्कार।